नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका। जैसा कि मित्रों हम लोग अभी कंडीशनल स्टेटमेंट के सीरीज़ में बात कर रहे थे, तो तो आज हमारा क्या है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है IF-ELSE का। तो हम लोग एल्स का प्रयोग क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, इसकी पूरी डिटेल्स हम लोग जानेंगे पूरे पाइथन के, इसी पाइथन के प्रोग्रामिंग के माध्यम से दोस्तों, ठीक है। तो हमने क्या किया, I D L A open किया यहाँ पे, और मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को दिखाई दे। मैंने जूम कर दिया, ठीक है। और जूम करने के बाद क्या है, हमने यहाँ पे लिखना शुरू किया। जैसे मान लो क्या लिखा, सबसे पहले आप लोग एक बात जान लो कि जब हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग इफ़ का प्रयोग करते हैं तो वहाँ पे कंडीशन अप्लाई करते हैं। अगर मान लो क्या होता है, इफ़ की कंडीशन रॉन्ग हो जाती है तो वो क्या करता है, उस लाइन को एग्जीक्यूट नहीं करता है, और जब एग्जीक्यूट नहीं करता है तो वो कहाँ जाता है, एल्स कंडीशन में जाता है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल दे रहा हूँ आप लोगों को, हमने कुछ भी दे दिया, यहाँ पे ट्वेंटी दे दिया, फिर हमने क्या किया, इफ़ कंडीशन को यहाँ पे लगाया। सॉरी, ये सेल है हमारा और हम लोग सेल की बात नहीं करेंगे, सेल में अभी आप लोगों को प्रॉब्लम आएगी, तो मैं बात करता हूँ अभी एक न्यू फॉर्मेट की बात कर लेता हूँ, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसको किसी भी नाम से सेव कर लिया, और सेव करने के बाद हमने यहाँ पे लिखना शुरू किया। देखिए कैसे, ए इज इक्वल टू हमने दिया, मान लीजिए हमने ए इज इक्वल टू दिया फॉर एग्जाम्पल ट्वेंटी दिया, ठीक है। फिर हमने क्या किया, इफ़ हमने दिया, ब्रैकेट भी हम दे सकते हैं, हमारे पास अथॉरिटी है कि हम लोग ब्रैकेट्स को दे सके। फिर हमने दिया इज लेस देन फिफ्टीन, हमने दे दिया लेस देन फिफ्टीन। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे इंडेंटेशन दिया। इंडेंटेशन देने के बाद हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे प्रिंट, प्रिंट लिख देते हैं भाई, चलो। फिर हम क्या करेंगे, A is smaller than fifteen, क्या जो है ए से छोटा है फिफ्टीन। अगर यह हमारा कहता है कि हाँ ए से अगर छोटा है, तब हम लोग देखते हैं ऐसा क्यों कहता है, ठीक है। हम लोग देखते हैं इसको, हमने यहाँ पे किया, और जैसे ही हम लोग इसको लिखेंगे, अब देखिए क्या होता है। ये हमने एक ऑप्शन यहाँ पे लिख दिया। फिर हम क्या करेंगे, अगर मान लीजिए ये प्रोग्राम गलत है तो हम एल्स स्टेटमेंट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पे क्या दे दिया, ए इज, सॉरी यहाँ पे कोड्स का देना बहुत ज़रूरी है, ए इज ग्रेटर देन फिफ्टीन, और फिर हमने क्या किया, कोलम्स यहाँ पे क्लोज कर दिया, ठीक है। और जैसे ही हम लोग इसको सेव करके रन करते हैं, देखिए क्या आएगा आंसर। देखिए आंसर क्या आया भाई, आंसर यहाँ पे आया है A is greater than fifteen। ऐसा आंसर क्यों आया है आप लोग बता सकते हैं? आंसर इसलिए आया है A is greater than fifteen क्योंकि मैं बताऊं आपको आंसर इसलिए आया है, ये आंसर ये नहीं आता लेकिन आंसर इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पे देखिए कंडीशन क्या थी हमारी, यहाँ की जो हमारी कंडीशन थी ये कंडीशन है a is equal to twenty, क्या ए स्मॉलर देन फिफ्टीन, अगर फिफ्टीन से ए छोटा हो तो प्रिंट करे, तो ये हमारी कंडीशन क्या है, ये रॉन्ग हो गई, यानी ये कंडीशन हमारी गलत हो गई क्योंकि ये एग्जीक्यूट नहीं किया। तो हमारे पास ऑप्शन क्या बचता है, एल्स का। और एल्स को ध्यान रखिएगा कि इफ़ के बराबरी में, इफ़ के एडिशन में ही दिया जाएगा, ये ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये अगर आप लोग इसको आगे से यहाँ से दे देते हैं तो ये कंडीशन भी रॉन्ग हो जाएगी। अगर एल्स की कंडीशन देना है तो आप लोग जो है यहीं से इसके बराबरी से देंगे तभी जा करके ये इसका काम बनेगा। तो ये एक आपने देख लिया, एक हम लोग और देख लेते हैं इसमें कैसे क्या होता है। जैसे मान लो क्या दिया, ए इज इक्वल टू हमने थ्री दिया, सॉरी थर्टी थ्री दे देते हैं, ठीक है। फिर बी इज इक्वल टू क्या किया हमने, टू हंड्रेड कर दिया, ठीक, हमने टू हंड्रेड कर दिया। फिर क्या किया, इफ़, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है। इफ़ हमने दिया b is greater than a, हमने क्या दिया, b is greater than a, sorry इसका जो है बहुत केस सेंसिटिव होता है, ध्यान रखिएगा, स्पेलिंग बड़ी छोटी नहीं होनी चाहिए। फिर हम लोग क्या करेंगे, प्रिंट, प्रिंट कर देंगे यहाँ पे। आ, फिर हमने यहाँ से कोट्स स्टार्ट किया और क्या लिख दिया, b is greater than, b is greater than a, हमने दे दिया यहाँ पे, ठीक है। और दे करके हम क्या कर सकते हैं भाई, चलो आ, हम लोग क्या किया, इल्स को भी यहाँ पे दे दिया, इल्स भी दे दिया आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने प्रिंट लिखा यहाँ पे, प्रिंट लिखने के बाद क्या किया, हमने स्टार्ट किया, फिर यहाँ पे क्या लिखा, दिस इज, मैंने क्या लिखा, दिस इज आउटसाइड, हमने लिख दिया। हम लोग सेव करके इसको रन कराते हैं। जैसे ही हम लोग इसको रन कराएंगे देखिए आएगा b is greater than a, उसमें क्या दिया था, इल्स दिया था, लेकिन इसमें क्या दिया है, b is greater than a. B is greater than क्यों दिया है, क्योंकि मैं बताऊं ये कंडीशन हमारी सही है। अगर ये हमारी कंडीशन सही नहीं होती तो इल्स का आउटपुट देता, लेकिन अगर हमारी कंडीशन इफ की सही है तो इल्स से कोई इसका रिलेशन ही नहीं बनता है दोस्तों। तो ये है हमारा IF,ELSE दोस्तों। हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको एल्स इफ नहीं समझ में आया होगा तो बिल्कुल आप लोग हमें सुझाव दे सकते हैं, कमेंट दे, कमेंट कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे आप हमारे Telegram चैनल को भी दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारी लाइव क्लास चलती है डेली रात में दस बजे से और दिन में सुबह में नौ बजे से, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अ, अगर इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।